हेलो गईज अब देखो कुछ चार्ट्स हम डिसकस करेंगे इसमें और ये चार्ट मुझे बहुत अच्छे लग रही ये लेवल पे तो उसमें से जो हमारा फर्स स्टॉक होगा वो होगा आईटी सेक्टर से अब ये जो पर्टेकुलर चार्टे मैं आपको इसमें डेली टाइ पर ये चार्ट है अब देखो इसका हाई इसने क्या लगाए इसका हाई 870 के असपास है ये 870 के असपास है और अभी चल रहे है 450 अब ये इस लेवल पे मुझे अच्छा क्यों लग रहे है तो ये जो पाटन है चार्ट पाटन देखो यहाँ एक डबल बॉटम जैसा सिनार ये फिर सी इसको उपर जाने के लिए अब ये उपर जाता तो हमें क्या वनेगा एक डबल्यू का भी हम ब्रेकाउट देख सकते इसमें और आई टी कंपनी आई तो ये कपी पी किता भी चल सकती है मैंने एक बार देखी तो इस पे आप नजर रख सकते ही ये चार्ट अच् और उपर अगर हम देखा जाए तो फिर ये 527 उसके बाद 569 तो ये कुछ multiples इसके लिए hurdles से बाकी तो मेरी सबसे ये अभी अच्छे लेवल पे मिल रहे है मेरी सबसे ये stock अभी double bottom के साथ हम रख सकती है ये तीन ये जो तीन लेवल से कर अब निग्समेंटर अब ने ये दिसके लिए ऊपर के तरफ देख सकती पहला है 498 569 एंड ऐन 740 ये तीन लेवर हम इसमें अपर के तरफ देख सकती अजिली और इसके गएवर मेंस फंडामेंटल देखुँ तो फंडामेंटल देखु देखु गई एक हजार करोड की क्या इसकी मार्केट कैप है 40 के पी पे एविलेबल 122 बूक वैल्यू से तो भी उपर चल दी बट बूक वैल्यू 100 के उपर है मतलब ये एक अच्छी बात इसमें और यहां जो पैटर्न जो बन रहा है ना 50 डिये में और 200 डिये में मतलब पास आ गए एक दूसरे को और यह भी चलने को तयारी यह चल सकता यहां से अच्छा है इसका और 40 के पीप अवेलेबल है और यहां देको प्रॉफिट गुरूथ 10 थी 16 हो गई 15 हो गई तो एक अच्छे फ्लो के साथ यह चल रहा है मेरे हिसाब से से प्रमोटर के पास है मतलब मेजोरीटी तो प्रमोटर ही होल्ड कर रहे है और पॉइंट ट्वेंट फाइए जिरो पॉइंट जरो डिया और पॉब्लिक के पास 25.72 तो मेरे इसाब से यह रखना चाहिए इसे एक लॉंग लॉंग टम में आप इजीली रख सकते हो इसे कि मतल अब नेक्स्ट मेरे रडार्पी यह जो कंपनी बहुत टाइम से में इसमें यह भी भी बोल रहा था 230 के आसपास जब था यह यह जब डबल वाटम बन रहा था मैं तभी बोल रहा था कि इसमें कुछ ना कुछ तो स्टेक रख लेना चाहिए भारत वायर यह जो कंपनी ना उपर 400 तक के घर खाली इसमें 400 तक तो यह आने आ सकता है और इसके अगर मैं फंडामेंटल की देखू तो दो हजार करोड की कंपनी 21 के पी पे 40 की बुक वेल्यू और इनका काम क्या है यह बनाने का काम कंपनी करती है और आपने यह जो 50 DM है इसके 200 DM को उपर के दरफ काटने के लिए फिल्कुल रेडी है और जभी भी 50 DM है 200 DM को नीचे से ऊपर के दरफ काटता है तो शेर में इक हमें फ्रेश देज देखने मिलती है इसको गोल्डन क्रॉस और भी बोलते तो इस पर आप नजर रखना 33 के CSR से ग्रू करे लास्ट फाइयर से जोके अच्छी बाते अरोई अच्छा है 41% का तो ओवराल मुझे तो सही लग रहे और देखो यहां पे 139.83% प्रमोटर था यह जो 40.77 हुए 40.98 हुए वन पॉइंट एफाइज थे अभी 3.08% एफाइज हो गया और डियाज के पास 2.61% तो वराल प्रमोटर भी भाई करें एफाइज भी भाई करें डियाज भी भाई करें तो मेरी सबसे यह कंपनी अभी पी रडार पे रखनी चाहिए लॉंगर रण के लिए तो दो स्टॉक जो डिस्कस किये भारत वायर और इन्फो बिन इसको अपले के चल सकते हो